Abdul Kalam भारत के पूर्व राष्ट्रपति, वैज्ञानिक और महान व्यक्तित्व की एक अद्भुत कहानी है। उनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडु राज्य के रामेश्वरम नामक छोटे से गांव में हुआ। उनके पिता का नाम जैनुलाब्दीन था और माता का नाम आशियाम्मा था। वे एक गरीब परिवार से थे, लेकिन उन्होंने अपनी मेहनत, संघर्ष और अद्वितीय समर्पण के माध्यम से अपने सपनों को साकार किया। कलाम जी की पढ़ाई में बड़ी मेहनत और उत्कृष्टता थी। उन्होंने उन्नीस सौ चौवन में मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिग्री प्राप्त की थी। इसके बाद उन्होंने एरोस्पेस रिसर्च लैबोरेटरी में काम किया और वहां से विभिन्न अद्वितीय प्रोजेक्ट में योगदान दिया। वे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो में काम करने का सपना रखते थे और इस दिशा में अद्वितीय प्रगति कर रहे थे। Abdul Kalam ने भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम में अपनी प्रमुख भूमिका निभाई। उन्होंने इस क्षेत्र में काम करने के लिए अपने जीवन का समर्पण किया और बहुत से महत्वपूर्ण मिशन के सफलतापूर्वक पूरा किया। उन्होंने अंतर्देशीय बाजी, प्रोजेक्ट डीडी और अग्नि मिसाइल के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। Abdul Kalam की असाधारण प्रतिभा, संघर्ष और योगदान से उन्हें उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के राष्ट्रपति का पद प्राप्त हुआ। उनका राष्ट्रपति के रूप में कार्यकाल देशभक्ति, उत्कृष्टता और प्रेरणा के लिए याद किया जाता है। वे युवाओं को अपने सपनों की प्राप्ति के लिए संघर्ष करने की प्रेरणा देते रहे हैं और उन्हें अपनी क्षमताओं को विकसित करने के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने छोटे बच्चों और युवाओं को शिक्षा, विज्ञान और तकनीक में रुचि विकसित करने का संकल्प लिया। Abdul Kalam की कहानी हमें यह बताती है कि किसी भी परिस्थिति में आगे बढ़ने के लिए महत्वपूर्ण है कि हम अपनी मेहनत, समर्पण और दृढ़ संकल्प के साथ अपने सपनों की प्राप्ति के लिए प्रयास करें। Abdul Kalam जी का उदाहरण हमें सिद्ध करता है कि किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमें अपनी क्षमताओं को समय-समय पर विकसित करना चाहिए और हमेशा संघर्ष के माध्यम से महत्वपूर्ण अवसरों का इस्तेमाल करना चाहिए।